अस्सलाम वालेकुम जी। तो डियर स्टूडेंट्स, अगर आपने LAHORE Board से 9th class का Second Group में पेपर दिया है, मतलब Second Time पेपर दिया है इंग्लिश फॉर क्लास नाइन्थ, तो ये वीडियो आपके लिए नहायत अहमियत की हामिल है, क्योंकि इस वीडियो में हमने जो 9th class Lahore Board से ग्रुप टू का ऑब्जेक्टिव पेपर है वो सॉल्व किया है। लिहाजा आपने ये वीडियो अच्छे तरीके से देखनी है ताकि आपको पता चल सके कि आपने कितने क्वेश्चंस, कितने एमसीक्यूज़ ठीक अटेम्प्ट किए हैं। तो LAHORE Board से जो पहला एमसीक्यू था वो था I do not dash my meals at night. तो डियर स्टूडेंट्स, do not के बाद फेल की पहली फॉर्म आती है तो ए जवाब दुरुस्त था। सेकंड क्वेश्चन था she dash playing the piano since two o'clock. Dear students, जब जुमले में सिंस आ जाए या फार आ जाए उसके बाद टाइम ड्यूरेशन हो तो हैज़ बीन और have been के बाद फेल की चौथी फॉर्म लगती है। फेल की चौथी फॉर्म ये देखें जहाँ पे कर्सर है पहले ही लगी हुई है, लिहाजा आपने हैज़ बीन या have been लगाना था, तो हैज़ बीन ऑप्शन दुरुस्त था। क्यों? क्योंकि जुमले के शुरू में सिंगुलर था शी, इस वजह से हैज़ बीन सी जवाब दुरुस्त है। तीसरा क्वेश्चन था she said anything before he left. जुमले में बिफोर आ गया तो जुमले के दो हिस्से हो जाएंगे, एक बिफोर से पहले एक बिफोर के बाद। अब देखेंगे बिफोर के बाद अगर सेकंड फॉर्म लगी हुई है तो बिफोर से पहले जो खाली जगह होगी जहां पर वर्ब लगाना है वहां पर हैड नॉ हैड के बाद तीसरी फॉर्म पहले ही लगी हुई है या वाज वर के बाद चौथी फॉर्म लगनी थी, लिहाजा इधर पहले ही थर्ड फॉर्म लगी है तो हैड हमने लगाना है, हैड वाला ऑप्शन। तो हैड वाला ऑप्शन ये दुरुस्त है, had not, she had not said anything before he left, उसके जाने से पहले पहले उसने कोई बात नहीं कही थी। तो चौथा एमसीक्यू है he dash to us tomorrow. तो चौथे का जवाब जब भी जुमले में टुमारो आ जाए तो आप विल या शेल के बाद फेल की पहली फॉर्म लगाते हैं, तो डी जवाब दुरुस्त है। उसके बाद जी पांचवा जी क्वेश्चन है they dash pass the examination. ठीक है dear students, passed third form है, ठीक है, और सेकंड फॉर्म भी है, ठीक है। अगर ऑप्शन ना कोई होता तो फिर हमने नन ऑफ these लगा देना था। थर्ड फॉर्म ऑफ वर्ब है तो हमने कौन सा हेल्पिंग वर्ब लगाना है, तो दे के साथ हैज़ आता है या हैव आता है, तो डेफिनेटली have आता है, तो हैव वाला ए ऑप्शन दुरुस्त था। सिंपल सी आ, ये थी करेक्ट फॉर्म ऑफ वर्ब की। आगे चार नंबर का क्वेश्चन होता है करेक्ट स्पेलिंग वाला, उसमें देख लेते हैं divine, D I V I यानी डिवाइन, उलूहिया खुदाई, ठीक है। आगे enormity, E N O R M I T Y, E nor E E N O R nor, E nor M I T Y मिटी, इनॉर्मिटी, ठीक है जी। नेक्स्ट है जी क्रचेज, क्रचेज ये डी वाली स्पेलिंग दुरुस्त है, C R U T C H E S, crutches, ठीक है। नेक्स्ट है जी सीरियस, क्या serious, S E C R I री सी री ओ यू एस serious. ये सिलेबल्स का सिस्टम अच्छा होता है, इसके थ्रू बच्चों को अगर पढ़ाया जाए तो स्पेलिंग्स याद हो जाते हैं। नेक्स्ट है जी ये पाँच नंबर का पोर्शन होता है, इसमें आपने या मीनिंग बताने होते हैं या सिनोनिम या एंटोनिम। तो रेजोल्यूट का उसने मतलब पूछा था, रेजोल्यूट का जो करेक्ट ऑप्शन था वो था फर्म। फर्म क्या? फर्म, ठीक है जी। आगे नेक्स्ट वर्ड था टैबू। टैबू का मतलब क्या होता है? फॉरबिडन, ममनुआ होता है। नेक्स्ट बारह नंबर एमसीक्यू था स्टेड फास्ट। स्टेड फास्ट का मतलब क्या होता है? फर्म एंड रेजोल्यूट, ठीक है जी। नेक्स्ट है जी तेरहवां, थर्टीन्थ नंबर विंडिक्टिव। विंडिक्टिव का मतलब होता है इंतकाम लेने वाला, इंतकामी, तो ये होगा रिवेंजफुल, ये सी ऑप्शन दुरुस्त है। नेक्स्ट है जी the little birds are piping yet. Piping underline है, इसका मतलब हमने बताना, तो पाइपिंग का मतलब होता है परिंदों का चहचहाना, ठीक है जी, ट्विटरिंग। नेक्स्ट पाँच नंबर का जो क्वेश्चन आता है वो आता है ग्रामर पोर्शन से, तो कुछ चीज़ें हमें ग्रामर के पर्सपेक्टिव से बतानी होती हैं। जैसे ये I like to see a smiling face, तो स्माइलिंग ग्रामर की रूह से क्या है? फेस नाउन से पहले जो भी चीज़ आ जाए और वो नाउन की खूबी या खामी बयान करे तो उसे हम कहते हैं एडजेक्टिव। तो पहला ही ऑप्शन दुरुस्त था, ए ऑप्शन दुरुस्त है। नेक्स्ट है जी if I were ही, अगर मैं वो होता I would not do such a mistake, तो मैं ऐसी गलती ना करता। तो ये कौन सा कंडीशनल है? ये कंडीशनल टाइप टू है, क्योंकि कंडीशनल टाइप वन के अंदर एक हिस्से में प्रेजेंट इंडेफिनेट आता है और दूसरे में फ्यूचर इंडेफिनेट आता है, ठीक है। और कंडीशनल टाइप टू में पास्ट इंडेफिनेट आता है और दूसरी साइड पे वुड not आता है, माइट वगैरह आता है, वगैरह वगैरह, ठीक है जी। या वुड का इस्तेमाल होता है, कुड का इस्तेमाल होता है, माइट का इस्तेमाल हो सकता है। अच्छा जी, नेक्स्ट देखते हैं सेवनटीन्थ नंबर क्वेश्चन, सत्रह number question, he made the people work. Work underline है, वर्क बेसिकली वर्ब है, लेकिन ये है क्या ग्रामर की रूह से? एडवर्ब है, इन्फिनेटिव है, एडजेक्टिव है या जेरंड है? तो ये डियर स्टूडेंट्स इन्फिनेटिव है। इन्फिनेटिव का सिंपल सा तरीका याद रखने का एक ये है कि टू के बाद फेल की पहली फॉर्म आ जाए तो उसे इन्फिनेटिव कहते हैं। या दूसरा, दूसरी निशानी क्या है? दूसरी निशानी यह है कि जुमले के अंदर अगर दो वर्ब हों, दो वर्ब हों, जैसे ये देखें मेड पहला वर्ब है और वर्क दूसरा वर्ब है, तो जो दूसरा वर्ब होगा ना जो सब्जेक्ट से दूर होगा, जैसे ये देखें ही सब्जेक्ट है ना, सब्जेक्ट के करीब ये है तो ये वाला नहीं, जो दूसरा होगा सब्जेक्ट से दूर दूसरा वो वर्ब फेल की पहली फॉर्म, उसे हम कहेंगे क्या? इन्फिनेटिव, ठीक है जी। आगे है जी we shall wait here until you come. Until you come ये क्या है जी? जब तक आप नहीं आ जाते तो एडवर्ब क्लॉज है, जब तक, जब तक, समझ आ गई है जी, एडवर्ब क्लॉज थी ये। आगे है जी the candle flame danced in the dark, तो जो मोमबत्ती का शोला है वो नाचता है नहीं, तो इंसान आ, के साथ ये चीज़ ख़ास है आ, तो या शैतानों के साथ, एनीवेज तो अगर जानदारों की, जानदारों की सॉरी ये जानदारों के साथ ख़ास है, इंसानों के साथ नहीं, छोड़ें। अगर जानदारों की कोई खूबी या खामी या सिफत जो है वो बेजान चीज़ों को दी जाए तो उसे हम इंग्लिश में कहते हैं personification. तो इसका जवाब था पर्सोनिफिकेशन। ठीक है जी। जी तो डियर स्टूडेंट्स ये था आपका सॉरी LAHORE Board के 9th क्लास के जो स्टूडेंट्स हैं, कौन से LAHORE Board के 9th क्लास के स्टूडेंट्स हैं, ये उनके लिए वीडियो थी, क्योंकि और ये थी भी Second Group वालों के लिए। और लास्ट पे बस मैं यही कहूँगा कि अगर आपको मेरे इस यूट्यूब चैनल की वीडियोस पसंद आए तो काइंडली मेरे इस यूट्यूब चैनल को लाजमी सब्सक्राइब करें। क्या करें? सब्सक्राइब। इसके भी स्पेलिंग याद कर लें 9th वालों, और बेल आइकन को भी लाजमी प्रेस कर दें ताकि आने वाली वीडियोस के तमाम नोटिफिकेशंस आप तक बर वक्त पहुंच जाएं। Thanks for watching this video, bye bye.